बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए एंड फ्रेश वीडियो में। आपके सामने है मारुति Baleno का ऑटोमेटिक वेरिएंट। ये तीन वेरिएंट में हमें ऑटोमेटिक ऑफर करती है, डेल्टा, जेटा एंड अल्फा। आपके सामने जो वेरिएंट खड़ा है वो है डेल्टा वेरिएंट। डेल्टा वेरिएंट आठ लाख रुपए से स्टार्टिंग होता है एक्सशोरूम और ये नौ लाख पे ऑन रोड पे आ जाती है। अभी इसमें टोटल चालीस हज़ार रुपये तक का ऑफर चल रहा है, बीस हज़ार रुपये का कंज्यूमर ऑफर है और बीस हज़ार रुपये की इसमें एक्सचेंज स्कीम है। तो हम पहले गाड़ी के फीचर्स देख लेते हैं क्या क्या चीज़ इसमें मिल जाता है। तो जैसा कि देख सकते हैं इसमें हमें ब्रॉड सी क्रोम ग्रिल मिल जाती है जो कि ब्लैक कॉम्बिनेशन के साथ है। साथ ही साथ इसमें मिलते हैं आपको बाय हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलैम्प, इसमें डी आर एल्स नहीं आते हैं। साथ ही यहाँ पे देख सकते हैं तो यहाँ पे मिलते हैं आपको प्रोजेक्टर हेड सॉरी जो फॉग लैम्प है वो इसमें नहीं आते, इंस्टॉल करवाए गए हैं। साथ ही साथ साइड में आते हैं तो इसमें पंद्रह इंचेस के हमें व्हील साइज मिल जाता है जो कि व्हील कैप के साथ मिलता है। बाकी 1.2 लीटर इंजन ऑप्शन में मिलती है जो कि ए एम टी टेक्नोलॉजी हमें ऑफर करती है। बाकी यदि हम साइड प्रोफाइल को देखें तो हमें बी और सी पिलर्स में मैट ब्लैक में मिल जाते हैं। यहाँ पे जो ओ आर बी एम पे ही आपको इंडिकेटर टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं साइड मिरर पर। और साथ ही साथ इसमें कुछ एसेसरीज इंस्टॉल हुई हैं, जैसा कि आपने देखा होगा रेन वाइजर इसमें इंस्टॉल हो चुके हैं। बाकी पीछे आपको मिलता है इसमें रूफ एंड स्पॉइलर, डिफॉगर आपको इसमें मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे जो पीछे का जो क्रोम देख रहे हैं वो इंस्टॉल हुआ है, इसको मिड स्पॉइलर बोला जाता है। साथ ही साथ इसमें मिलते हैं आपको रिक्वेस्ट सेंसर, ये है आपका मिड स्पॉइलर। यहाँ पे आपको Baleno की बीजिंग मिल जाती है, सुजुकी की बीजिंग आपको मिल जाती है देखने को। बाकी इसमें नेक्स्ट एलईडी टेल लैम्प्स मिल जाते हैं आपको। और अब हम गाड़ी के अंदर चलते हैं और देखते हैं अंदर हमें क्या क्या चीज़ें ऑफर होती हैं। एक बार हम पीछे इसका बूट और देख लेते हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं इसमें 360 लीटर के आसपास इसमें हमें बूट स्पेस मिल जाता है जो कि सफिशिएंट है। हम बूट को चाहें तो एक्सटेंड भी कर सकते हैं। इसमें हमें 60-40 स्पीड सीट्स का ऑप्शन मिल जाता है, जिससे कि हम सीट्स को फिफ्टी फिफ्टी सॉरी सिक्सटी फोर्टी के रेशो में हम सीट को फोल्ड कर सकते हैं और जो भी बूट स्पेस है हम उसको एक्सटेंड कर सकते हैं। बाकी अब हम गाड़ी के फीचर्स अंदर से देखेंगे और जानेंगे इसमें हमें क्या क्या चीज़ें ऑफर होती हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं ये है इसका ड्राइवर डोर। ड्राइवर डोर पे विंडो के चारों कंट्रोल्स हमें मिल जाते हैं। यहाँ पे जो फैब्रिक फिनिशिंग आपको मिलती है, ये है विंडो के चारों कंट्रोल्स। यहाँ पे लॉक अनलॉक का है, ये है ओ आर बी में एडजस्ट करने का। साथ ही साथ यहाँ पे आपको मिलता है या डबल टोन में डैशबोर्ड जो कि सिल्वर एडिशन के फिनिशिंग के साथ मिलता है। यहाँ पे आइडल स्टार्ट स्टॉप का बटन आपको मिल जाता है। आ, साथ ही साथ स्टीयरिंग जो है पे हमें कंट्रोल्स मिल जाते हैं। कॉलिंग के कुछ बटन्स यहाँ पे दिए हुए हैं। टिल्ट स्टीयरिंग हमें यहाँ पे ऑफर होता है। सेवन इंचेस का इसमें टच स्क्रीन डिस्प्ले मिलता है, जिस जो कि रिवर्स पार्किंग कैमरे के साथ नहीं आता। हम चाहें तो रिवर्स पार्किंग कैमरा डीलरशिप से इंस्टॉल करा सकते हैं। बाकी ऑटो क्लाइमेट एसी मिल जाता है, यूएसबी सॉकेट भी यहाँ पे मिलता है और 12 वोल्ट का सॉकेट मिलता है। तो अब बात करते हैं इसके ड्राइव मोड की। तो इसमें हमें मिलता है drive mode, reverse mode and neutral mode. इसके अलावा ड्राइव मोड में हम मैनुअली ऑटोमेटिक दोनों चला सकते हैं, जो भी हम चलाना चाहें। बाकी यहाँ पे आप देख पा रहे हैं तो ये नेक्सा की कुछ एसेसरीज हैं जो कि डोर पर लगती है। बाकी यहाँ पे हमें मिलती है बकेट सीट्स।
आर्मरेस्ट हमें यहाँ पे नहीं मिलता है, हम चाहें तो आर्मरेस्ट इंस्टॉल करवा सकते हैं। बाकी डैशबोर्ड आप देख सकते हैं, ये आपका डबल टोन मिलता है, जिसमें आपको सिल्वर सेंट का फिनिशिंग भी मिल जाता है। सेवन इंचेस का टच स्क्रीन डिस्प्ले भी आपको मिलता है, जिसमें रिवर्स पार्किंग कैमरा नहीं मिलता है, पर आप इसको डीलरशिप से इंस्टॉल करा सकते हैं। बाकी इसका ये ओवरऑल इंटीरियर है। अब मैं एक बार इसके पेडल दिखा देता हूँ, उसके पहले सीट्स का बता दूँ। तो सीट्स आप आगे पीछे स्लाइड कर सकते हैं, बाकी रिक्लाइन कर सकते हैं। इसमें दो पेडल मिलते हैं, brake pedal and accelerator pedal. यहाँ पे आपको क्लच पेडल नहीं मिलता है, बाकी ये दो पेडल इसमें आपको मिल जाते हैं। ये है इसका ओवरऑल इंटीरियर। जैसा कि देख सकते हैं गाड़ी का इंटीरियर काफ़ी खूबसूरत है। और अब हम गाड़ी के पीछे चलेंगे और पीछे देखेंगे गाड़ी में क्या क्या चीज़ें हमें बैक सीट पर ऑफर होती है। तो एक बार इसको ओवर ओवरऑल देख लीजिए। तो भाई ओवरऑल आप यदि आप गाड़ी देख चुके हैं तो अब हम चलते हैं इसकी बैक सीट पे। बैक सीट में हमें जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे हमें रियर एसी नहीं मिलता है, यहाँ पे हमें कुछ स्टोरेज के लिए जगह मिल जाती है। साथ ही साथ यहाँ पे बारह वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। आ, सीट जो है three sixty forty speed seat मिल जाती हैं। तीनों सीट्स हमें हेडरेस्ट हैं, जैसा कि देख सकते हैं ये सिक्सटी फोर्टी स्पीड सीट्स हैं। और यहाँ पे जो हेडरेस्ट लगे हुए हैं तीनों एडजस्टेबल हैं। बाकी थ्री एल आर एस में सीट बेल्ट मिलते हैं, ये तीनों एडजस्टेबल हैं, आप इन तीनों को एडजस्ट कर सकते हैं। तो ओवरऑल सीट्स हमें पीछे का कुछ इस तरीके से इंटीरियर देखने को मिलता है सीट्स का। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।